श्रीनगर में पार्टी मुख्यालय में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए अपनी पार्टी ने चुनावी घोषणा पत्र जारी कर दिया। पार्टी मुख्यालय में पार्टी का चुनावी घोषणा पत्र जारी करने के बाद पार्टी के महासचिव मोहम्मद रफी मीर ने मीडिया को संबोधित किया। पार्टी ने सत्ता में आने के बाद स्थानीय युवाओं के लिए भूमि और नौकरी की सुरक्षा के लिए संवैधानिक गारंटी सुनिश्चित करने का दावा किया है। अपनी पार्टी ने दावा किया है कि राज्य का दर्जा बहाल करने के लिए अथक प्रयास करेंगे। साथ ही jammukashmir की संस्कृति और विशेष पहचान को संरक्षित करने के लिए संवैधानिक गारंटी देगी। कुछ पूर्वोत्तर राज्यों में अनुच्छेद 371 के प्रावधानों के समान jammukashmir में भी अनुच्छेद 371 लागू करेगी। चुनाव से पहले कई नेता दल बदल रहे हैं। इसी कड़ी में पूर्व विधायक चौधरी कमार हुसैन श्रीनगर स्थित पार्टी मुख्यालय में पार्टी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती की मौजूदगी में पीडीपी में फिर से शामिल हुए। महबूबा मुफ्ती ने उनका पार्टी में स्वागत कर इसे घर वापसी बताया। वहीं कमार हुसैन ने कहा कि वो एक मजबूत एकजुट jammukashmir के लिए प्रयास जारी रखेंगे। वेरीनाग से डीडीसी सदस्य पीर शाहबाज, जो भाजपा नेता सुनील शर्मा के करीबी हैं, ने आज अपने निवास स्थान हेंगीपुरा कापरान में एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। सभा को संबोधित करते हुए पीर शाहबाज ने घोषणा की कि वे दूरू विधानसभा क्षेत्र से स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। पीर ने अपने कार्यकर्ताओं से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ उनके पक्ष में घर-घर जाकर प्रचार करने का आग्रह किया। जिला चुनाव कार्यालय बांडीपुरा ने आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारी के लिए चुनाव अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए एक व्यापक प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया। ये कार्यक्रम मिनी सचिवालय बांडीपुरा में आयोजित किया गया था। इसमें डीसी बांडीपुरा मंजूर अहमद और अन्य वरिष्ठ अधिकारी शामिल हुए। प्रशिक्षण कार्यक्रम का उद्देश्य चुनाव अधिकारियों को स्वतंत्र, निष्पक्ष और पारदर्शी चुनाव कराने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल से लैस करना था। श्रीनगर शहर के राजबाग इलाके में एक होटल में आग लग गई, जिसके बाद दमकल गाड़ियों को बुलाया गया। कड़ी मशक्कत के बाद दमकल विभाग ने आग पर काबू पाया, पर तब तक काफी सामान जलकर राख हो गया था। आग लगने के कारणों का पता लगाया जा रहा है। उधर गांदरबल जिले के तुलमुला इलाके में उस समय अफरा तफरी का माहौल बन गया जब अचानक वहां एक आरा मिल में भीषण आग लग गई। आग इतनी भीषण थी कि देखते ही देखते फैल गई। आग की जानकारी मिलते ही दमकल विभाग और पुलिस मौके पर पहुंची, जिन्होंने स्थानीय लोगों के साथ मिलकर आग पर काबू पाया, पर तब तक काफी नुकसान हो चुका था। गनीमत ये रही कि आगजनी में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है, लेकिन नुकसान की सीमा का अभी भी आकलन किया जा रहा है। देश भर में आरक्षण से संबंधित सुप्रीम कोर्ट के हाल के आदेश को लेकर विभिन्न संगठनों द्वारा बुलाए गए भारत बंद का जम्मू में भी असर दिखा। इसको लेकर सभी एससी, एसटी, ओबीसी संगठनों द्वारा जम्मू में प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों ने नारेबाजी कर नाराजगी जताई और इस फैसले को सरासर नाइंसाफी बताया। उन्होंने कहा कि इस तरह के फैसले को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये फैसला वापस लेने की मांग की गई।
आम आदमी पार्टी jammukashmir में विधानसभा चुनाव लड़ेगी। इस बात का ऐलान आज पार्टी नेता ओम प्रकाश खजूरिया ने पत्रकार वार्ता कर किया। ओम प्रकाश खजूरिया ने कहा कि पार्टी उन्हीं मुद्दों पर चुनाव लड़ेगी जिन मुद्दों पर पार्टी ने दिल्ली और पंजाब में चुनाव जीता है। पार्टी जल्द ही अपना घोषणा पत्र और पार्टी उम्मीदवारों के नामों की घोषणा करेगी। सिख प्रोग्रेसिव फ्रंट के अध्यक्ष बलविंदर सिंह द्वारा अपनी लंबित मांगों को लेकर एक पत्रकार वार्ता का आयोजन जम्मू में किया गया। इस अवसर पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि सिख समुदाय के साथ सरकार द्वारा सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि उनकी कुछ मांगे हैं जिनको लेकर सरकार द्वारा आश्वासन तो दिया गया था, पर अभी तक उनकी मांगों पर गौर नहीं किया गया। उन्होंने जल्द उनकी मांगों पर गौर करने की मांग की। लीगल फ्रेटर्निटी द्वारा कोलकाता के अस्पताल में हुए हत्याकांड और महिलाओं के खिलाफ हो रही हिंसा के खिलाफ नाराजगी जताई गई। फ्रेटर्निटी के सदस्यों ने इस मुद्दे पर गंभीरता दिखाने और इस तरह के मामलों में सख्त कार्रवाई की सरकार से मांग की। साथ ही वर्क प्लेसेस पर महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने की भी अपील की।